जैसरी राधिक्रिष्ण आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल भीके मिस्रा प्रजेंट में बहुत-बहुत स्वागत है। आईए आज आप सब जानेंगे आज के देनिक पंचांग के बारे में आज के दिन और रातरी के शुप चोखडियां मुर्त के बारे में और पिर जानेंगे ग्रतों के बारे में आज दिनांक 27 मई 2024 दिन सोंबार सोंबार भगवान भोलेनात और माता परवती का दिन माना गया ह आज जिनका भी जन्मी दिन है उनको उनके जन्मी दिन की धेर सारी शुप कामनाए जिनका भी विवाह का शाल गिरा है उनको भी धेर सारी शुप कामनाए हमारे यूट्यूब चैनल पे आप जितने भी ब्रत और कथा को सुनने बाले हैं तथा पंचांग को सुनने बाले हैं आप सभी भक्तों पर भगवान भोलेनात और माता परवती का किरपा सदाइब बना रहे सभी सदा स्वस्त रहे और सदा खुशाल रहे आज जेश्ट मास प्रिष्ण पक्षी की चतुरती तिती होगी साम 4 बजकर 4 मिनट तक अगर आप सब आगे की निरजला एकादसी ब्रत्य की बारे में जानना चाहते हों या वट सावितरी ब्रत्य की बारे में जानना चाहते हों तो उसका वीडियो चैनल पे अपलोड है या वीडियो की इंडे स्क्रीन में भी वीडियो का लिंक दिया गया है आप उसके माध्यम से जानकारिया को प्राप्त कर सकते हैं आज सुर्योदय सुभा 5 बजकर 8 मिनट और सुरियास्त साम 6 बजकर 42 मिनट चंदरोदय यानि की चंदरमा उदित होंगे रातरी 10 बजकर 32 मिनट और चंदरास्त यानि चंदरमा अस्त होंगे सुभा 8 बजकर 9 मिनट पे शुरिय विशरासी में रहेंगे और चंदरमा धनुरासी में यहां वसंत रितू है अयन उत्तरायन रहेगा योग शुभ्योग सुभः चशै बज़कर सैथीस मिनद तक उसकी बाद शुक लोग करन बब करन सुभः 5 बज़कर बथीस मिनद तक उसकी बाद बालब करन नश्यत्र की बात करे तो पुर्वा शाधान श्यत्र सुबा दस बसकर तेरह मिनट तक उसके बाद उत्तरा शाधान श्यत्र दिशाशुल की बात करे तो आज सोंबार दिन होने की कारण आज के दीन दक्षिन, पुर्व, अगनाय दिशा की यात्रा ना करे यलापकारी नहीं होगा अगर ज़्यादा जरूरी हो घर से बाहर निकलना तो आज के दिन घर से दर्पन देखकर यानि की आईना देखकर घर से बाहर निकले इससे पहले पांच कदम पीछे चले फिर अपने गंतब्वे की ओर आगे बढ़े आज सोंबार का दिन है तो आज के दिन भगबान भोलेनात माता परवती का पूजन करे तो लापकारी होगा अब आईए जानते हैं आज के राहु काल समय के बारे में राहु काल समय की बात करें तो राहु काल समय के दोरान कोई भी शुबकारिय या नया कारिय नहीं करना चाहिए या लापकारी नहीं होता है तो आज का राहु काल समय होगा सुभा 6 बजकर 50 मिनट से सुभा 8 बजकर 31 मिनट तक गुली कालम समय होगा 2 पहर 1 बजकर 37 मिनट से 2 पहर 3 बजकर 18 मिनट तक अविजीत महुर्थ का समय सुभा 11 बजकर 28 मिनट से 2 पहर 12 बजकर 22 मिनट तक आज का विजय महुर्द समय दो पहर दो बजकर 36 मिनट से दो पहर तीन बजकर 31 मिनट तक आज का गोधुली महुर्द समय साम 7 बजकर 11 मिनट से साम 7 बजकर 31 मिनट तक आज का निशीता काल महुर्द समय रातरी 11 बजकर 58 मिनट से रातरी 12 बजकर 49 मिनट तक आज का ब्रह्म मुर्द समय सुभा चार बजकर तीन मिनट से सुभा चार बजकर चोबालिस मिनट तक होगा अब आए जानते हैं आज के दिन और रातरी के शुप चोगडियां मुर्द के बारे में चोगडियां साथ परकार की होती है जिसमें से की चार शुप चोगडियां महुड़त और तीन शुप चोगडियां महुड़त तो हम जानेंगे केबल आज के दिन और रातरी के शुप चोगडियां महुड़त के बारे में 8 बजकर 32 मिनट से सुबह 10 बजकर 13 मिनट तक उसके बाद 4 नामक शुप्चोहडिया मोरत दो पहर 1 बजकर 37 मिनट से 2 पहर 3 बजकर 18 मिनट तक उसके बाद लाव नामक शुप्चोहडिया मोरत दो पहर 3 बजकर 19 मिनट से साम 5 बजे तक उसके बाद अमरित नामक साम 5 बसकर 1 मिनट से साम 6 बसकर 42 मिनट तक तो यहती दिन की शुप चोहडिया महुरत अब आएए जानते हैं रातरी के शुप चोहडिया महुरत के बारे में जो की चर नामक शुप चोहडिया महुरत साम 6 बसकर 43 मिनट से रातरी 8 बजे तक उसके बाद लाव नामक शुप चो उसके बाद शुभ नामक चोहडिया महुरत रात्री एक बजकर 13 मिनट से रात्री दो बजकर 31 मिनट तक उसके बाद अमरित नामक शुभ चोहडिया महुरत रात्री दो बजकर 32 मिनट से रात्री तीन बजकर 50 मिनट तक उसके बाद चर नामक शुप्चोहडिया महुर्त रात्री तीन बजकर पचास मिनट से अगले दिन सुबह पाँच बजकर आठ मिनट तक तो यहती दिन और रात्री की शुप्चोहडिया महुर्त यह विक्रम शंबत दुहजार एक्यासी पिंगल है और शक्षंबत उनीस सो चियालिस क्रोधी तो आसा करता हूँ कि यहा जानकारी आपको अच्छा लगा हो ऐसे ही ज्यान बरधक चानकारिया प्राब्त करते रहने के लिए प्रत्यपूजा के बारे में जाने के लिए कथा को सुनने के लिए चैनल पे अगर आप पहली बारा आये हैं तो चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें साथ में वेल आइकन घंटी को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिकेशन आपको समय से मिलता रहें वीडियो को लाइक करें शेयर करें शुक्री रहें और स्वस्त रहें जैस्री राधिकर्ष्ण धन्यवाद